नमस्कार, Khabar Lok के साथ आपका स्वागत है। राजस्थान पेपर लीक मामले में बड़ी कार्रवाई, गोविंद सिंह डोटासरा और ओम प्रकाश हुडला के ठिकानों पर ED की छापेमारी। राजस्थान में पेपर लीक से जुड़े मामले में ED ने आज सुबह पीसीसी चीफ गोविंद सिंह डोटासरा और विधायक ओम प्रकाश हुडला के ठिकानों पर कार्रवाई करने पहुंची। ED की टीम सीकर, दौसा और जयपुर सहित 11 ठिकानों पर कार्रवाई कर रही है। बीते दिनों पहले ED की छापेमारी के बाद सांसद किरोड़ीलाल मीणा ने गणपति प्लाजा में काले धन का भी खुलासा किया था। राजस्थान में चुनावों के ऐलान के बाद ED की फिर से एंट्री हो गई। बीते दिनों पहले ED ने डूंगरपुर से कांग्रेस पूर्व जिलाध्यक्ष दिनेश खोड़ानिया समेत दो अन्य के दफ्तरों में छापेमारी की थी। इस दौरान ED ने आरएलपी नेता स्पर्धा चौधरी और अशोक जैन के यहां भी छापेमारी की थी। पेपर लीक मामले में ED ने कटारा और सारण को रिमांड पर लेकर अलग अलग पूछताछ की, जिसके बाद क्रॉस पूछताछ में कई अहम जिम्मेदारी मिली। इसी संबंध में ED ने फिर से आज छापेमारी की है। इससे पहले ED ने पूर्व अकाउंटेंट अशोक जैन के निवास पर और कांग्रेस नेता दिनेश खोडानिया के घर और प्रतिष्ठान पर भी ED पहुंची। अपनी राय कमेंट करके बताएं। जानकारी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।